बात से संबर्द करते हुए उनकी बात को बल देते हुए अब बात रखता हूँ क्योंकि समय कम है तो संचेप में बात करूँगा CHOs, जो CHOs हैं वो हमारे स्वास रुबार की वीड की हट्टी है हर ग्रामिट शेत्रों में सबसे ज़्याद है वोई काम करते हैं गाओं गाओं में जहां पर CHOs हैं उन पर CHOs की तैनाती है बारस सब्कार का नियम है कि उनको 25,000 रुपे की सेलरी और 15,000 रुपे इस्टा इंसेंटिब में दिये जाएगा दूसरे स्टेटों में 25,000 रुपे में 30,000 के जाने दे रहे और बहुत से हैथे स्टेट से जहां कर उनके इंसेंटिब्स को और उनकी सेलरी को एक साथ कर दिया गया है सिर्फ उत्तक प्रदेश हैं जो उनको सिर्फ 20,000 रुपे की सेलरी दे रहा है जब्कि उनकी गृमिक शेत्र में जाके रहते हैं और अपने घर जो दूर दूर से डिस्टिक्स से आते हैं उनको सेलरी आप भारत सरकार के हिसाब से नी दे रहे इंसेंटिव जो आप 15,000 रुपे दे रहे हैं वो उनको मिलता नहीं इसमें रश्टा चाहरे है 30-30% उसमें रिश्वत दी जाती है तब उनको इंसेंटिव मिलता है यह है यह जोश्ट किया तो दोस्तो माना निये मावदे साब ने कम्यूटी हेल्थ ओपिसर को लेकर सांदार बाते कहीं है उन्होंने कम्यूटी हेल्थ ओपिसर को ग्रावमीन लेवल पे रीड की हड़ी बताया है और साथ साथ में जो इंसेंटिव मिलता है उसमें करप्सन को लेकर भी उन्होंने साब साब सपस्ट कर दिया है तो बताने वाले दोस्तो बात यह है आप लोगों को कि आप लोग भी बोल सकते हैं जो भी जिस स्टेर्ट से आप लोग बिलोंग करते हैं इन्होंने M.P. का बताया है और U.P. का बताया है U.P. में सेलरी उन्होंने 20,000 बताई है और बाकि इंसेंटीव है तो मैं तो आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि आप लोग मेल कर सकते हैं, डिपार्टपेंट में जा सकते हैं, पूछ सकते हैं, आप अपना राइट है कि जो अपनी सेलरी और जो इंसेंटिव है दोनों को आपस पे मर्ज करके उनका सेलरी बना दो, टोटल 40,000 रुपे दे होगा, तो लाइक जरूर कीजएगा, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को सेर कीजएगा, आप लोगों से मैं यही कहना चाहूँगा, कि जितना हो सके वीडियो को सेर कीजएगा, सारे दोस्तों तक ताकि सब तक यह बात पहुंच सकें, और कहीं न कहीं आप लोगों के लिए benefit में कोई फैसला आ सके धन्यवाद